नमस्कार दोस्तों, बिहार स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि बिहार एसएससी की ओर से ये जो है देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक नोटिस प्रकाशित की गई है और ऑनलाइन भी शुरू कर दिया गया है। कार्यालय परिचारी के लिए देख सकते हैं यहाँ पे परिचारी परिचारी विशिष्ट के पदों पर नियुक्ति हेतु ऑनलाइन आवेदन। तो यहाँ पे लिंक भी एक्टिवेट कर दी गई है, नोटिफिकेशन भी जारी कर दी गई है, नोटिस भी आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो हम जानेंगे इस वीडियो में कि ये फॉर्म कैसे भरनी है। ठीक, देख सकते हैं नोटिफिकेशन बीस बारह एक दो हज़ार चौबीस को ही प्रकाशित की गई है। तो इस फॉर्म को कैसे भरना है ये देखेंगे और कौन-कौन से लोग इसको भर सकते हैं और कौन लोग इसको आवेदन नहीं कर सकते हैं ये जानेंगे इस वीडियो में। तो सबसे पहले चलिए मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि कैसे ऑनलाइन आवेदन करना है। उसके बाद लास्ट में हम लोग बात करेंगे कि कैसे कौन-कौन से लोग इसको आवेदन कर सकते हैं, या फिर आपको वीडियो के दौरान ही पता चल जाएगा कि कौन-कौन से लोग आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि जब तक इसे ओपन नहीं करेंगे तो क्लियरली जो है वो पता नहीं चलेगा। तो चलिए हम सबसे पहले यहाँ पे देखिए रजिस्ट्रेशन का मौका दिया गया है, क्लिक here for registration. तो सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। रजिस्ट्रेशन करने से पहले डेट भी जान लीजिए कि डेट जो है यह पंद्रह तारीख से शुरू हो चुकी है और लास्ट डेट जो है इकतीस जनवरी 2024 तक आप आवेदन कर सकते हैं। और फाइनल फॉर्म को लास्ट जो है इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक ही फाइनल सबमिट भी करना है। तो यहाँ पे चलिए सबसे पहले रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल चुका है। तो इसमें क्या-क्या भरना है ये ध्यान दीजिएगा, पूरा डिटेल से देखेंगे। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो देखिए पहले स्टेप में ही आपको पता चल जाएगा कि कौन से लोग भर सकते हैं। यहाँ पे देखिए फॉर्म खुल चुकी है। तो सबसे पहले जो है इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पूछता है बिफोर बारह बारह दो हज़ार बारह और बारह बारह दो हज़ार बारह ऑनवर्ड। तो यहाँ पे इससे पता चल जाता है कि जो फॉर्म 2012 के पहले आई थी तो अगर आपने उसमें आवेदन किया था तो आप ये वाला सेलेक्ट करेंगे। अगर जो 2012 के बाद फॉर्म आई थी जिले जिला लेवल पे, क्योंकि अलग-अलग जिलों में वैकेंसी निकाली गई थी परिचारी की, और वो फॉर्म जो है कंप्लीट यानी परीक्षा वगैरह जो है सिलेक्शन प्रोसेस जो है वो पूरी नहीं हो पाई थी, तो उसी को स्थगित कर दिया गया था। तो अब जो है इसको पूरा करने के लिए बिहार एसएससी को दिया गया है। तो अगर आपने बारह बारह दो हज़ार बारह के बाद आवेदन किया था और आपका भी कंप्लीट नहीं हुआ था तो आप देखिए ये नीचे वाला सेलेक्ट करेंगे। अगर आप 2012 के पहले के कैंडिडेट हैं तो आप ये ऊपर वाला सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे बिफोर वाला सेलेक्ट कर देता हूँ। फिर यहाँ पे पूछेगा, देख सकते हैं आवेदन भरने हेतु जिला का नाम, ठीक है, तो कौन से जिला का था, तो यहाँ पे देखिए आपको सिर्फ एक ही जिला का ऑप्शन मिलेगा, पटना का। तो यहाँ पे पटना सेलेक्ट कर दीजिएगा, क्योंकि इसके पहले जो है सभी जिलों का निकाला गया था बीच में, आपको याद होगा मैं 2023 में इसके शुरुआत में लगभग मैंने बताया भी था। तो अब जो है 2024 में पटना के लिए, पटना जिला के अंतर्गत जो भी खाली सीटें हैं वो दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने पटना सेलेक्ट कर दिया है। अब देखिए क्या आपने इस जिला द्वारा पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन अंतर्गत आवेदन भरा था, तो यहाँ पे हाँ या ना कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है कि जिला द्वारा पूर्व में प्रकाशित विज्ञापन में भरे गए आवेदन की संख्या क्या है। अगर आपको याद है तो मैंडेटरी नहीं है, देख पा रहे होंगे मैंडेटरी नहीं है, स्टार मार्किंग नहीं है, तो अगर आपको याद नहीं है तो आप खाली छोड़ देंगे, अगर आपको याद है तो आप यहाँ पे भर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाएगा कि जिले में आवेदन पत्र जमा करने का वर्ष कौन सा था, वो आप यहाँ पे सेलेक्ट करके डाल सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे आ जाएगा नियोजनालय रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा, ठीक है। अगर आपने 2012 के पहले आवेदन किया होगा तो नियोजनालय यानी एक्सचेंज ऑफिस का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पे डालना होगा और नेम ऑफ एप्लीकेंट, ठीक है। फिर यहाँ पे कैंडिडेट का नाम डालना है, फिर फादर का नाम डालना है, मदर का नाम डालना है, डोमिसाइल स्टेट डालनी है, बिहार के निवासी हैं तो यहाँ पे यस कर लेंगे। फिर जेंडर सेलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है। फिर यहाँ पे कैटेगरी अपनी सेलेक्ट कर लीजिएगा जो भी आपकी कैटेगरी है। फिर यहाँ पे आ जाएगा कि आ, क्या आप ई डब्ल्यू एस से संबंधित है, तो ये देखिए हाइड हो चुका है। जैसे ही मैंने यहाँ पे एस सी किया या फिर ई बी सी करें तो ये देखिए ऑटोमेटिकली जो है ये आई हाइड हो जाता है, ठीक है। अगर आप जनरल करेंगे तो आपसे देखिए यहाँ पे ई डब्ल्यू एस का पूछेगा, तो आप यस नो कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आ जाता है क्या आप क्रीमी लेयर रहित है यानी एन सी एल के अंतर्गत आते हैं, तो यहाँ पे यस नो कर सकते हैं। फिर आ जाएगा एस सी एस टी अगर आप हैं तो उसका सर्टिफिकेट नंबर या फिर E W S certificate number या फिर E B C certificate, B C certificate यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा, नंबर डालना पड़ेगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाएगा प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि, तो कैलेंडर के माध्यम से यहाँ पे सेलेक्ट करके डाल देंगे जो आपका बना हुआ है, जाति आवासीय या फिर जाति या फिर E B C, E W S जो भी है वो आप डाल देंगे। फिर आ जाएगा क्या आप 40% से अधिक दिव्यांग हैं, तो हाँ या ना कर सकते हैं। अगर यस करेंगे तो किस टाइप के दिव्यांग है वो आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। देखिए मैं यहाँ पे नो करता हूँ तो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे हाइड हो गया, ख़त्म हो गया। अब नेक्स्ट आ जाता है कि आप फ्रीडम फाइटर हैं तो हाँ या ना कर सकते हैं, मैं यहाँ पे नो कर दूंगा। देखिए ये फिर हाइड हो गया। अब देखिए यहाँ पे पूछता है क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, तो हाँ या ना पे क्लिक कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे नो कर देता हूँ, ये भी हाइड हो गया। अब देखिए आईडी प्रूफ आपसे एक मांगा जाता है, तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे Aadhaar card, voter card, PAN card, driving licence जो भी आपके पास है वो सेलेक्ट करके डाल देंगे। आधार कार्ड का नंबर देखिए यहाँ पे डाल सकते हैं। फिर यहाँ पे आ जाता है एक पहचान चिन्ह, जो आपका शरीर पे पहचान चिन्ह है वो आप यहाँ पे डालेंगे, मोबाइल नंबर डालेंगे, कंफर्म करेंगे मोबाइल नंबर, फिर ईमेल आईडी डालेंगे, फिर कंफर्म करके ईमेल आईडी डालेंगे, फिर डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे कैलेंडर के माध्यम से चूज कर लेंगे, डाल देंगे। डालने के बाद यहाँ पे आ जाएगा पूरा एड्रेस, तो कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस, पत्राचार का पता इधर भर लेंगे और परमानेंट एड्रेस इधर भर लेंगे। अगर दोनों सेम है, देखिए अगर दोनों सेम है तो यहाँ पे जैसा ही आप टिक करेंगे तो इधर वाला ऑटोमेटिकली फिल हो जाता है। करने के बाद ये सब भरने के बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो आपकी क्वालिफिकेशन क्या है वो सब पूरा डिटेल यहाँ पे भर देना है। जैसे कि देखिए क्या क्या भरना है देख सकते हैं।
सब्जेक्ट डालेंगे तो यहाँ पे ऑल कर सकते हैं। आठवीं में आपका कौन सा कला, कौन कौन से सब्जेक्ट थे वो भर सकते हैं, दसवीं में कौन कौन से सब्जेक्ट थे वो भर सकते हैं, देख पा रहे होंगे। फिर यहाँ पे नेम ऑफ स्कूल या फिर बोर्ड का नाम यहाँ पे भर देंगे दोनों में। फिर यहाँ पे टोटल मार्क्स आपका कितना था, ठीक है, फिर आपने कितना मार्क्स प्राप्त किया था वो भरेंगे, फिर परसेंटेज भरेंगे, फिर क्लास या डिवीजन श्रेणी जो भी आपका है वो सेलेक्ट करके डाल देंगे, ठीक है। देख सकते हैं फर्स्ट सेकंड थर्ड पास जो भी है वो डालेंगे। फिर यहाँ पे पासिंग डेट डालेंगे, पासिंग ईयर डालेंगे। फिर यहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे सर्टिफिकेट सीरियल नंबर यहाँ पे मांगा जाता है वो डालेंगे। और यहाँ पे ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रही है इस कैप्चा कोड को यहाँ पे भरेंगे और एडिट और प्रीव्यू पे क्लिक करके अपना प्रीव्यू देख लेंगे। अब दोस्तों आपको प्रीव्यू दिखा देगा। प्रीव्यू आप इस प्रकार से देख लेंगे, सब कुछ अगर ठीक है तो नीचे देखिए यहाँ पे कंफर्म एंड सबमिट का ऑप्शन यहाँ पे आ चुका है। अब इस पर क्लिक करके अपने फॉर्म को सबमिट कर देंगे। अब दोस्तों आपके ईमेल आईडी पे आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका पासवर्ड भेज दिया जाता है और यहाँ पे भी आप देख पा रहे होंगे शो कर देता है, तो इसको नोट करके रख लेंगे अगर ईमेल आईडी पे नहीं जाता है तो। अब देखिए यहाँ पे नीचे आपको क्लिक here for login दिखाई दे रही है, आप, आपको इसको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन पे जैसे क्लिक करते हैं यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालने का, ये पास यहाँ पे पासवर्ड डालेंगे, इस कैप्चा कोड को यहाँ पे डाल के लॉगिन कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट का यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है। पहले तो आप प्रीव्यू देख लेंगे, देख सकते हैं यहाँ पे जो जो भी आपने भरा है उसका रजिस्ट्रेशन में वो पूरा दिखाई देगा। यहाँ पे नीचे आएंगे तो देख सकते हैं प्रोसीड फॉर पेमेंट पे आपको क्लिक करनी है। जैसा इस पे क्लिक करते हैं अब जो है आपका पेमेंट का ऑप्शन मिल जाता है। जो भी आपसे पेमेंट मांगी जाती है वो पेमेंट आपको यहाँ पे क्लियर कर देना है। प्रोसीड प्रोसेस ऑनलाइन पेमेंट, इस पर क्लिक करके आप अपना पेमेंट को पहले कंप्लीट कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिल चुका है, तो यहाँ पे UPI, internet banking, debit, credit card के माध्यम से यहाँ पे पेमेंट कर लेना। पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद यहाँ पे रिसिप्ट आपको मिल जाती है। यहाँ पे प्रिंट करके आप अपना इस पेमेंट स्लिप को प्रिंट करके रख लेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट कर लेंगे। अब नेक्स्ट में दोस्तों यहाँ पे अब जो है आपका फोटो और सिग्नेचर का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे सबसे पहले 20 के बी से 50 के बी तक का आपको एक पासपोर्ट साइज फोटो यहाँ पे अपलोड कर देना है। 200 पिक्सल और मल्टीप्लाई 230 पिक्सल का लगभग फोटो यहाँ पे होना चाहिए। 20 के बी से 50 के बी तक का फोटो यहाँ पे अपलोड कर देंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे आ जाएगा आपका इंग्लिश में सिग्नेचर यहाँ पे अपलोड करना है जो कि 10 से 20 के बी तक का होना चाहिए। फिर यहाँ पे हिंदी में सिग्नेचर है जो कि 10 से 20 के बी तक का अपलोड कर देना है। उसके बाद इसको आपको टिक कर लेनी है और स्थान का नाम लिख देना है जहाँ से आपने आवेदन किया है। फिर यहाँ पे सबमिट करेंगे, आपका प्रिंट आउट आ जाएगा। फोटो सिग्नेचर सही से अपलोड हो जाने के बाद यहाँ पे आपका फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पे फाइनल सबमिट पे क्लिक कर लेंगे और अपने फॉर्म को सबमिट कर देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड और फॉर्म आईडी सब कुछ यहाँ पे आ चुका है। अब देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो है प्रिंट एप्लीकेशन स्लिप पे आपको क्लिक करके अपने प्रिंट आउट को निकाल लेना है। देख सकते हैं प्रिंट आउट आ चुकी है, इस पर क्लिक करके अपने प्रिंट आउट को निकाल लेंगे। तो इस प्रकार से जो है आवेदन करना था। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले पल पल की अपडेट के लिए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।